नमस्कार खनक, कैसी हैं आप? भाई मैं बिल्कुल ठीक हूँ और क्योंकि ये हफ्ता हम पूरा ऐसा मना रहे हैं जिसको हम लव वीक के रूप में मना रहे हैं, वैलेंटाइन डे के रूप में मना रहे हैं और वैलेंटाइन डे कल है, इसलिए हम आज बनाएंगे कुछ ऐसी रेसिपीज़ जो आप अपने वैलेंटाइन के लिए, आप अपने मंगेतर के लिए, आप अपने स्पाउस के लिए बना सकते हैं और ख़ास तौर पर वो हस्बैंड जो अपनी काउंटर पार्ट को खुश करना चाहते हैं, उनका दिल जीतना चाहते हैं, तो उनके लिए आज एक मीठी रेसिपी लेकर मैं आया हूँ जिसका नाम है carrot cake. ऐसा केक तो कई तरीकों से बनाया जाता है, लेकिन आपके लिए थोड़ा सा आसान बनाते हुए मैं बनाऊंगा आज carrot cake. जी हाँ, तो इसके लिए आप सबसे पहले लिख लेते हैं क्या क्या सामान हमें चाहिए होगा। इसके बनाने के लिए हमें गाजर चाहिए, ताज़ा गाजर, दो बड़ी बड़ी गाजर लेके अगर उसको आप कद्दूकस कर लें तो एक कप के करीब गाजर हो जाती है और इस गाजर को हमने कद्दूकस करके साइड में रख लेना है। अब इसमें हमने कुछ नट्स डालने हैं, तो आलमंड्स या काजू के इनको हम थोड़ा सा मिक्सी में पीस लेंगे और ये सारे नट्स को हम मिला के डाल लेंगे। तो लगभग एक कप से थोड़ा कम भी चल जाएगा, तो लगभग 180 ग्राम या 150 ग्राम के करीब नट्स हम ले लेंगे। तो ये हो गए हमारे ड्राई फ्रूट्स। अब इसके अलावा हमें चाहिए होगा आ, कुछ मैदा, और मैदे में डालने के लिए जैसे कि नटमेग, सिनामन, जिंजर ग्राउंड किया हुआ, बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर, तो ये तमाम चीज़ें हमें चाहिए। तो एक टीस्पून हम लेंगे बेकिंग पाउडर का और आधा टीस्पून बेकिंग सोडा। इसमें हम डाल लेंगे थोड़ा सा चुटकी भर नटमेग और साथ में आधा छोटा चम्मच हम डालेंगे इसमें सिनामन यानी कि दालचीनी का, और साथ में लेंगे हम आधा छोटा चम्मच नमक का। ये तमाम चीज़ें सूखी हैं और सारी मिला देंगे हम मैदे में और छान लेंगे, इन सबको इकट्ठा रख लेंगे। इसके अलावा हमें चाहिए होंगे लगभग तीन बड़े अंडे और साथ में चाहिए होगा हमें एक सवा कप यानी कि एक कप और थोड़ा सा ज़्यादा चीनी का। कैस्टर शुगर मिल जाए तो बहुत बढ़िया बात है, और इतनी ही हमें चाहिए होगी बराबर मात्रा में ऑयल। तो ये सामान जब तैयार हो जाता है तो हमें तैयारी करनी है केक बनाने की, carrot cake. अवन को गर्म कर लें और इसमें थोड़ा सा हम वनीला एसेंस डालेंगे और साथ ही में डालेंगे हम नींबू का छिलका, जी हाँ, लेमन जेस्ट। बस ये सामान और रेडी कर लेंगे हम थोड़ी देर में carrot cake. चलिए खनक जी, हमने बताया क्या क्या सामान चाहिए और हम इस रेसिपी को थोड़ा सिंप्लीफाई करके बनाने वाले हैं क्योंकि आफ्टर ऑल कुछ हस्बैंड्स ने इसको बनाना है जो कि रोज़ खाना नहीं बनाते हैं। तो सबसे पहले अवन को हम 175 डिग्री सेल्सियस के ऊपर गर्म कर लेंगे और जो केक टिन है, लंबा वाला या स्क्वायर वाला, वो हम उसको ग्रीस कर लेंगे अंदर से थोड़ा मक्खन लगाते हुए। अगर आपके पास बटर पेपर हो या ना भी हो तो सूखा मैदा उस पर डस्ट कर लें बटर के ऊपर, ताकि इसमें जो केक है डिमोल्ड करते समय चिपकेगा नहीं। अब बारी आती है इसकी तैयारी करने की, और तैयारी में हम क्या करते हैं कि जो नट्स हैं हमने मिक्सी में पीस के रख लिए हैं और जो मैदा है उसके अंदर हमने बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर, थोड़ा सा सिनेमन और नटमेग यानी कि जायफल, ये तमाम चीज़ें और नमक, ये मिला के हमने पहले से रख लिया है। तो हम लेते हैं एक बड़ा सा बोल और उसमें हम अंडे और चीनी को बीट करते हैं। इसको इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से भी कर सकते हैं या अगर आपके पास हाथों वाला विस्क है उसकी मदद से भी कर सकते हैं। थोड़ी मेहनत ज़्यादा लगेगी, आफ्टर ऑल भाई अपनी बीवी का दिल खुश करना है आपने तो मेहनत तो करनी पड़ेगी, वो भी तो आपके लिए रोज़ कुछ ना कुछ बनाती ही हैं, है ना। तो चलिए इनको हम बीट करते हैं और इसमें हम थोड़ा सा दो बारी में तेल भी डाल देंगे और तेल डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे वो गीली चीज़ें जैसे कि कैरेट्स हैं हमारे पास और वनीला एसेंस है, वो डाल देंगे और साथ में वो नट्स जो हैं अब वो इसमें मिला के हल्के हाथों से हम फोल्ड कर लेंगे और साथ में जो मैदा है उसको दो बैचेस में इसके अंदर डालेंगे और इसको भी हम फोल्ड कर लेंगे। इसके अंदर ज़्यादा नहीं मिलाना है मैदा डालने के बाद। और उसके बाद जो हमने केक के टिन जो थे वो तैयार किए थे उसके अंदर हमने इस मिक्सचर को डाल के थोड़ा सा टैप करना है ताकि सेटल हो जाए, कोई एयर गैप ना रहे उसके अंदर। और लगभग 45 मिनट के लिए हमने इसको 175 डिग्री सेल्सियस के ऊपर बेक करना है। और किसी भी सूरत में आपको लगे कि ऊपर से ज़्यादा हीट आ रही है तो एक फॉइल का पीस उसके टिन के ऊपर रख दें ताकि ऊपर से काला ना हो, डार्क ना हो जाए वो। उसके बाद जब ये तैयार हो जाता है पाँच मिनट के लिए इसको ओवन में छोड़ें या बाहर निकाल के रख दें। उसके बाद डिमोल्ड करें और फिर इस केक स्लाइस को ठंडा होने के बाद काटें। इन स्लाइसेस को काटने के बाद शाम के समय जब आप बैठें अपने स्पाउस के साथ, अपने मंगेतर के साथ, अपने वैलेंटाइन के साथ, तो बस उन्हें ये ऑफ़र करें। इसको आइसिंग भी किया जा सकता है, लेकिन जितना सिंपल हो सके उतना बढ़िया। और चाय के साथ ड्राई केक की तरह इसको एंजॉय करें। तो ये तैयार है carrot cake आपके लिए।